तो hello friends, welcome back to my YouTube channel. आप देख रहे हैं pkcpiyush Editz और मैं हूं आपके साथ पीयूष। तो आज के वीडियो में मैं आपको पांच ऐसे kinemaster के टिप्स, ट्रिक्स और सीक्रेट्स बताऊंगा, सब मिला के उसी में पांच गो ही बताऊंगा, पांच ही चीज बताऊंगा जो आपको जानकर आपको हैरानी होगी या आप सोचोगे कि भाई kinemaster में भी ये सब हो सकता है, तो भाई लोग इतना बड़ा बड़ा सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल क्यों करते हैं। बहुत अलग अलग चीज़ें, और आप सोचो कि भाई मोबाइल में भी मैं इतनी अच्छी editing कर सकता हूँ। और आपकी editing में अगर आप वीडियो एडिट करना चाहते हो और आपको video editing इतनी अच्छी से नहीं आती है तो उसमें थोड़ा सा ग्रोथ आ जाएगा। ये नहीं कि पूरे सीख जाओगे, थोड़ा सा ग्रोथ हो जाएगा, इंगेजमेंट या आपका लेवल थोड़ा सा बढ़ जाएगा। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखिएगा और चैनल पर नए हो तो भाई सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पे पहला नंबर वाला ट्रिक है कि आप, मतलब ट्रिक नहीं है, ये सीक्रेट है एगो, जो आप लोग kinemaster में मतलब जानते नहीं है या कुछ लोग जो जानते हैं वो उनको प्रॉब्लम आता है, तो वो मैं अभी क्लियर भी कर दूंगा, प्रॉब्लम भी सॉल्व कर दूंगा। तो यहाँ आप जैसे ओवरलेज में जाते हो तो आपको बहुत सारे ओवरलेज और इफ़ेक्ट्स देखने को मिलते हैं, लेकिन कुछ लोग बोलते हैं भाई मेरे यहाँ पे ये ओवरलेज या जो भी इफ़ेक्ट है या यहाँ पे ये जो मैंने डाला नंबर वन करके, यहाँ पे ये जो है ये वाला इफ़ेक्ट नहीं आ रहा है। तो इसके लिए आपको सिंपल, बहुत सिंपल तरीका है, आपको सिंपली से यहाँ स्टोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है नीचे में, और यहाँ से आपको हर एक चीज़ डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पे आपको बहुत सारे फ़ॉन्ट्स भी देखने को मिलते हैं, यहाँ आप देख सकते हो बहुत सारे फ़ॉन्ट्स भी है जिनको आप डाउनलोड कर सकते हो। सिंपल से आप किसी भी चीज़ पे क्लिक कीजिए और यहाँ डाउनलोड मार लीजिए। ये फ़ॉन्ट पे मैंने क्लिक किया, मैं डाउनलोड मार सकता हूँ। ओवरले पे क्लिक करूँगा तो मैं यहाँ डाउनलोड कर सकता हूँ। किसी भी चीज़ को मैं यहाँ से डाउनलोड कर सकता हूँ। और यहाँ पे जो आपको प्रॉब्लम आता है वो आता है लेटेस्ट वर्जन के कारण। अगर आपके पास kinemaster का लेटेस्ट वर्जन है तो प्लीज़ मैं आपको बोलूँगा उस लेटेस्ट वर्जन के एक वर्जन पहले वाला मोड एपीके डाउनलोड कर लीजिए। अगर आपको मोड एपीके नहीं पता है कैसे डाउनलोड किया जाए तो आपको क्या करना है, मुझे Instagram पे डीएम करना है, तो मैं आपको लिंक सेंड कर दूंगा या आपको बता दूंगा कैसे आपको Mod Version डाउनलोड करना है। तो वैसे यहाँ पे परमिशन नहीं है, इसीलिए मैं आपको यूट्यूब में कुछ भी ऐसा नहीं बताऊंगा। तो आप यहाँ पे Mod Version डाउनलोड करना चाहते हो तो एक वर्जन पहले वाले कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने सेकेंड नंबर वाले टिप की ओर। तो हमारा सेकेंड नंबर वाला एक ट्रिक है जो वर्ड्स के लिए है, मतलब अगर आपको कोई भी चीज़ हाईलाइट करके दिखाना है अपने वीडियो के बीच में या अपने वीडियो के बीच में आपको अपने वीडियो का टॉपिक बहुत अच्छी तरीके से एक बार रिप्रेजेंट करना है, तो वो कैसे कर सकते हो आप।
मान लीजिए मैंने इस वीडियो को एडिट किया है, इसी वीडियो का एक इस टॉपिक को देख सकते हैं अभी।
टिप्स, ट्रिक्स और सीक्रेट्स बताऊंगा सब।
तो आपने देखा टिप्स, ट्रिक्स और सीक्रेट्स है, तो इसको मैं हाईलाइट कैसे करूंगा। पहले तो मैं इस जो बैकग्राउंड है इसको थोड़ा पूरा ब्लर कर लूँगा। तो यहाँ मैंने लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक किया, इफेक्ट्स पे क्लिक किया, बेसिक इफेक्ट्स पे जाने के बाद आपको ये पहला वाला ब्लर चूज़ कर लेना है और आपको सिर्फ वहीं तक रखना है जहाँ तक आपको मतलब मन है या आपका जहाँ तक आपको सेटिंग्स पे मतलब दिखाना है, जहाँ तक हाईलाइट करना है। तो ये हो गया। अब इसको मैं पूरा मतलब पूरा ऐसे करके कर लूँगा और कम से कम इसको थर्ड नंबर तक मतलब थर्ड तक इसका स्ट्रेंथ बढ़ा दूंगा सेटिंग्स पे क्लिक करके। इस पे क्लिक कीजिए, सेटिंग्स पे क्लिक कीजिए। तो अब उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सिंपली से एक टेक्स्ट ऐड करना और टेक्स्ट को भी ऐसे ही नहीं लिख देना है। यहाँ पे पहले आपको दो गो ऐसे स्लैश ऐसे करना है, उसके बाद देखना है टिप्स, उसके बाद आपको यहाँ पे एक स्लैश देना है। यहाँ पे देख सकते हो आप टिप्स, ट्रिक्स एंड फिर ऐसे करके आपको यहाँ पे देख देना है, ठीक है। तो यहाँ पे फिर आपको डबल स्लैश देना है, ऐसे करके आपको लिख लेना। अब आपको इस पर भी कुछ ऐड करना है, जैसे पहले तो आपको फ़ॉन्ट चेंज करना है, तो फ़ॉन्ट मैंने अभी आपको डाउनलोड करना सिखाया, आप अनलिमिटेड फ़ॉन्ट्स भी डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे टिप्स, ट्रिक्स और सीक्रेट्स हो गया। और यहाँ पे इसको पहली बात तो छोटा कर लीजिए, आपको जहाँ तक रखना है वहाँ तक रखिए पहले तक। तो ये हो गया टिप्स, ट्रिक्स और सीक्रेट। और यहाँ पे मैं कलर कर लेता हूँ, कलर में हमेशा येलो रखता ज़्यादातर, अगर कुछ भी मैं मुझे इस टाइप से कुछ हाईलाइट करना है। और आपको फिर इसमें क्या करना है, इसको एंड तक रखना है। देख लीजिए आप नीचे में भी इसको ऐसे कर लीजिएगा, पूरा ऐसे बड़ा कर लीजिए इसको पूरा यहाँ तक, टिक्स ऐसे कर लीजिए इस तरीके से। अब यहाँ पे नीचे आप देखिए, ध्यान दीजिए एकदम, यहाँ पे थोड़ा सा साइड कर लीजिए, थोड़ा सा आगे, और फिर यहाँ पे ऐसे क्लिक कीजिए लेयर पे, और यहाँ पे की वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। की वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऐड पे क्लिक करना है। ऐड हो गया आपका। अब यहाँ पे आपको एक मतलब धीरे धीरे इसको लेके पीछे चल जाना और जहाँ पे आपको मतलब अच्छी तरीके से रखना है पूरा, मैं ऐसे करके रख लीजिए, देखिए ऐसे करके रख लीजिए। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे जो मेरा वो बैकग्राउंड। तो हमारा जो थर्ड नंबर वाला वीडियो एडिटिंग सीक्रेट है वो है कैसे आपको अपने वीडियो या अगर आपने kinemaster में कोई भी फ़ोटो एडिट किया है तो उसके पीछे में एकदम शैडो टाइप कैसे लाना है, वो अभी आपको समझ में आ जाएगा कि इसके बारे में मैं बात कर रहा हूँ। मैं इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। देख सकते हो आप पीछे में आप देख सकते हो यहाँ पे एक शैडो मिलता होगा आपको। तो अभी आपको मेरी एडिटिंग्स में भी दिखा होगा कि शैडो मिला है आपको, तो वो कैसे लाना है वो भी मैं आपको सिखा देता हूँ। उसके लिए आपको सिंपली से पहले मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करना है और मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको एक बैकग्राउंड चूज़ करना है। वो बैकग्राउंड कोई भी हो सकता है, तो मैं लगभग वाइट रखता हूँ, वाइट में अच्छा तरीके से दिखता है, तो ये मैंने वाइट रख लिया। और यहाँ पे मैंने एक वीडियो इंपोर्ट कर लिया। तो आपको सिंपली से लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके मीडिया पे जाना और एक वीडियो इंपोर्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे एक वीडियो इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे कहीं से भी एक वीडियो इंपोर्ट कर लिया, रुकिए मैं आपको दिखाता हूँ।
यहाँ पे मैंने kinemaster का भी पिछले में अभी जो इसके पहले एडिट किया वो वाला वीडियो अपलोड कर लिया। अब इसमें क्या करूँगा मैं कि सिंपल सिंपल तरीके से आपको यहाँ पे क्रॉप पे क्लिक करना है, वीडियो वाले लेयर पे क्लिक करने के बाद क्रॉप पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्रॉप कर लेना है। आपको जितना भी मतलब वो जो ब्लैक पार्ट दिखता है ना आपको साइड में जो एक्स्ट्रा लगता है वो वाला आपको क्रॉप कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हो क्रॉप कर लिया मैंने। और उसके बाद आपको सिंपल से लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे इफेक्ट्स पे जाके बेसिक इफेक्ट्स पे जाके यहाँ पे पहले वाला ब्लर को चूज़ करना है और इस ब्लर को पूरे बैकग्राउंड पे कर लेना है। देखिए ऐसे करके पूरे बैकग्राउंड पे ऐसे कर देना है और इसके बाद इस ब्लर वाले ऑप्शन के यहाँ पे थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है, लेयर पे क्लिक करके और यहाँ पे सेंड टू बैक कर देना है। ये वाला ब्लर मैंने क्यों दिया है वो आपको अभी पता चल जाएगा। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको एक लेयर ऐड करना है, मीडिया वाले ऑप्शन पे जाके एक ब्लैक बैकग्राउंड ऐड कर लेना है जस्ट इसके ऊपर। उसके बाद आपको सिंपली से यहाँ क्रॉप पे क्लिक करना है, सेप क्रॉप कर लेना है। और यहाँ पे रुकिए, पहले एक चीज़ करना है, आपको अल्फ़ा को थोड़ा कम कर लीजिएगा, इससे आपको पता चलेगा हाँ कितना मुझे बैकग्राउंड के ऊपर रखना है। तो यहाँ पे क्रॉप पे गया मैं और यहाँ पे देखिए इतना जितना भी मेरा मतलब ये जितना भी मेरा ये editing वाला पार्ट है या जितना भी मेरा kinemaster वाला मैंने ये डाला है ना, बस उसके साइज़ में लिया आइएगा, आप वो समझ सकते हो क्या मैं बोल रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने इतना ऐसे करके लिया आया। इतना लाने के बाद आपको सिंपली से इसको राइट क्लिक करना है और यहाँ पे लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसको भी ये वाले जो मैंने ब्लैक बैकग्राउंड ऐड किया इसको क्लिक करके थ्री डॉट्स पे क्लिक करना और सेंड टू बैक कर देना है। ये अब आप देखिएगा, इस पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे आप देखिए शैडो इस टाइप का एक बन के आ गया पीछे में जो आप लगा सकते हो। अब ये कैसे आया, अगर आप ब्लर वाला ऑप्शन नहीं देते ना तो ये शैडो इस टाइप नहीं लगता, क्योंकि अभी मैं आपको दिखाता हूँ ओपेसिटी में जैसे ही बढ़ाऊंगा इसका ये थोड़ा शैडो इस टाइप का लगेगा, ज़्यादा ओपेसिटी मत बढ़ाइएगा, 85 तक रखिएगा लगभग लगभग। और उसके बाद आपको थोड़ा सा इसको ऐसे बड़ा कर लेना और आपको इसके पीछे ऐसे करके लगा देना है, ठीक है। किसी एक साइड से बस ज़्यादा निकालिएगा, देख सकते हो आप यहाँ पे मैंने एक साइड से थोड़ा ज़्यादा निकाल लिया, यहाँ पे मैंने एक साइड से लिया, एक साइड से आपको बस थोड़ा सा निकाल लेना है साइड से। देखिए ये वाला आप देख सकते हो एक साइड से मैंने निकाला है। अब नीचे में मतलब थोड़ा अच्छा एडजस्ट कर लीजिएगा आप, जैसे आपका शैडो लगे। देखिए ये शैडो इस लग रहा है, तो बस यही आपको करना है। तो चलिए हम चलते हैं अपने फोर्थ नंबर वाले ट्रिक की ओर। तो हमारा जो फोर्थ नंबर वाला ट्रिक है वो मतलब बहुत लोग मुझे बोलते हैं कि भाई आपका में जो सब्सक्राइब वाला आता है वो कैसे आता है। तो अभी मैंने आपको एक तरीका सिखाया था कि कैसे आपको बहुत सारे ओवरलेज, टेम्पलेट्स या वो सब डाउनलोड करना है। तो उसमें से आपको एक मिला होगा क्लिप ग्राफिक्स करके। तो क्लिप ग्राफिक्स में आप जैसे ही जाओगे तो वहाँ पे आपको मतलब अगर आपके पास डाउनलोडेड नहीं है तो आप यहाँ पे गेट मोर पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। तो वहाँ पे आपको एक चीज़ मिलता है social link likes, social likes मिलता है। तो वहाँ पे आपको यूट्यूब का सब्सक्राइब वाला भी मिलेगा, दो तरीके का मिलता है, एक ऐसा और एक ऐसा वाला। तो आपको जो मर्जी चाहे वो लगा सकते हो आप।
यहाँ पे जो मैं लगाता हूँ वो ये वाला है, तो आपको सिंपली से उसको ऐसे करके फिट करना है। अब कुछ लोग बोलते हैं भाई आपका मैं बेल आइकन भी आ जाता है, तो बेल आइकन मैं फिट करता हूँ। सब्सक्राइब के बाद यहाँ पे देख सकते हो, सब्सक्राइब के बाद एक सेकेंड बाद मैं बेल आइकन बोलूँगा, तो यहाँ पे मैं लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। ओवरलेस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे मिल जाएगा कर्सर्स। कर्सर्स का ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करोगे आपको यहाँ पे बेल आइकन वाले को मिल जाता है। तो आप यहाँ पे थोड़ा सा कट आउट कर सकते हो, यहाँ पे थोड़ा कम कर लीजिए इसको। आपको देखिए बेल आइकन यहाँ तक बजा, तो देख लिए एक चीज़ कीजिएगा मत, यहाँ पे जैसे ऐसे आया ना उंगली, मतलब ये वाला फिंगर हुआ, देखिए यहाँ पे ये वाला जो बेल बजा है ना, तो इसको आप ऐसे करके छोटा करके जहाँ पे आपका यहाँ पे बेल है उसके जस्ट सामने में या सब्सक्राइब वाले के सामने में लगा दीजिए, तो यहाँ पे ये कितना अच्छा लुक में आएगा। यहाँ पे सब्सक्राइब सॉरी सॉरी यहाँ पे सेट नहीं हो पाया, ठीक है, तो यहाँ पे आपको यहाँ पे सब्सक्राइब वाला लगा देना है। तो ये वाला ऐसे करके सब्सक्राइब हो गया, बेल आइकन भी प्रेस हो गया। तो चलिए चलते हैं हम अब अपने फिफ्थ नंबर या लास्ट नंबर वाले ट्रिक की। तो हमारा फिफ्थ नंबर वाला जो ट्रिक है वो है ऑडियो से रिलेटेड। आप लोग बहुत लोग पूछते हो कि भाई मैं बैकग्राउंड साउंड तो ऐड कर रहा हूँ, लेकिन मुझे जहाँ पे कम चाहिए वॉइस या मुझे जहाँ पे सिर्फ सॉन्ग चाहिए वहाँ पे सिर्फ सॉन्ग का आवाज़ बढ़ा दूँ, ऐसा कैसे हो सकता है? तो उसके लिए आपको क्या करना है, ये वाला आपको सॉन्ग दिख रहा होगा जो मैंने अभी ऐड किया है, इस सॉन्ग पे मैंने क्लिक किया और उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद कुछ भी नहीं करना, आपको यहाँ पे थर्ड ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप देख सकते हो यहाँ पे ये वाले लोगो पे क्लिक करना है और इस लोगो पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा ऑप्शन आ जाता है जहाँ से आप अपने साउंड को ऊपर नीचे कर सकते हो। देखिए अगर आप मैं आगे बढ़ाता हूँ तो यहाँ पे मुझे एक ऐड का क्लिक करना होगा। ऐड क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पे जैसे ही यहाँ नीचे करूँगा तो मेरा साउंड यहाँ पे इस जगह पे कम हो जाएगा और फिर मैं जैसे ही आगे जाऊँगा तो यहाँ पे फिर से एक ऐड क्लिक करूँगा और यहाँ पे तो बढ़ा दूंगा। तो इससे क्या होगा, जो यहाँ पे बीच में जो मेरा साउंड है वो कम हो गया और देखिए बीच में जो मेरा साउंड है वो कम हो गया और, और बाकी सब जगह यहाँ पे बढ़ गया। फिर मुझे चाहे तो कम कर सकता हूँ मैं यहाँ पे, फिर मैं चाहूँ तो बढ़ा सकता हूँ यहाँ पे, मतलब मैं अपने हिसाब से सेट कर सकता हूँ कहाँ पे मुझे साउंड ज़्यादा चाहिए, कहाँ पे मुझे साउंड कम चाहिए, वो मैं अपने हिसाब से सेट कर सकता हूँ। तो आज की वीडियो को हम यहीं एंड करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो भाई सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए आज की वीडियो को एंड करते हैं।